हेलो स्टुडेंट सो आज के इस लेक्षर में हम देखेंगे ओईलर मेथड ओके देखो ओईलर मेथड इसके अंदर जाधा काम नहीं करना बढ़ता है अब बताओंगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है अब बात आती है यह ह क्या चीज है ठीक है देखो वेरी सिंपल मैं अभी बता देता हूं तो बाद में टेंशन नहीं होगा मैं सपोर्स करो आपको दिया है इनिशल कंडिशन वाई ओब जीरो इस टू ठीक है एंड फाइंड करने के बोला है वाई ओब 0.6 ठीक है अब देखो न्यूमरिकल अनलेसिस सेक रहे हो तो इटरेशन तो आएंगे ठीक है तो यहाँ पे अगर मैंने एच ले लिया 0.1 तो यहाँ पे देखो पहले तो आएगा 0 0 के अंदर 0.1 एड करो तो यह हो जाएगा 0.1 then 0.2 then 0.3 0.4 then 0.5 and ultimately you will get 0.6 मतलब यह एच क्या दिनोट करता है the difference between two iterations कि दूसरे point में कितना iteration नहीं आएगा कि आगे वाला जो point लोगे उसके अंदर कितना difference होना चाहिए अगर पहला point 0 है तो 0.1 अगर यहाँ पे 0.2 होता तो iteration कैसे बनते 0 then 0.2 2.2 का gap 0.22 का gap so 0.4 and then 0.6 अगर एच की value 0.3 होती तो 0 0.3 and 0.6 एक बात द्यान दर रखना student numerical analysis में जितने जादा आप iterations लोगे आपकी value उतनी ही refine होगी correct होगी ठीक है so उस हिसाब से ठीक है जो exam में दिया जाएगा उसी से हमें करना कुछ से कुछ लेदा नहीं है ठीक है let's start first example dy by dx is equal to 1 minus y initial condition दिये y of 0 is 0 और h की value दिये 0.1 और हमें find क्या करना है 0.2 सबसे पहले एक rough यहाँ पे अपने यहाँ पे था formula में f of x and y so what do you mean by f of xy सबसे पहले f of xy मतलब जो dy by dx के equal to दिया होता है वो होता है f of xy उसके बाद यहाँ पे h कितना दिया है इस 0.1 अपनी starting value क्या है that is initial value that is 0 कहाँ पे पहुचना है 0.2 तो हमारे iteration कैसे बनेंगे 0 0.1 and then 0.2 मतलब पहले यह find करेंगे then यह find करेंगे मतलब दो steps में answer हो जाएगा ठीक है यह हो गए अपना rough calculations ठीक है अब ज़रा करते सवाल को solve करना start यहाँ पे देखो student सबसे पहले आप को लिखना f of xy is 1-y x naught दिया है 0, y naught दिया है 0, h दिया है 0.1 तो अभी हमने सोचा मतलब देखा 0.1 find करना है so y of 0.1 ठीक है y of 0.1 हमें find करना है ठीक है तो formula क्या था रुको wait I'll write down here formula also yn plus 1 yn plus f of xn, yn into h यहाँ पे कहीं तो h होगा ठीक है जो मुझसे छूट गया ओके so now अब देखो x naught y naught दिया है so यहाँ पे starting होगी y1 n की value 0 रग दो so वहाँ पे 0 add करना I'm so sorry so y naught मतलब n की value 0 रग दीना put n is equal to 0 ठीक है यह आपको exam में direct लिखना है इतना सारा explanation देते बैटोगे तो इस जनब में तो paper complete नहीं होगा y naught plus h f of x naught, y naught ठीक है अब देखो y naught कितना दिया है 0, h कितना दिया है 0.1 x naught कितना दिया है 0,0 अब इसके अंदर यह value put करो xy के जगह पे 0,0 डालो तो आपका answer क्या आएगा it's 100% 1 ठीक है देखो चिंता मत करो f of 0,0 मतलब क्या 1- y की value next time से आपको खुद से करना होगा मैं करते नहीं बैठोंगा तो यह क्या हो जाएगा answer आएगा 0.1 तो y1 कितना आगया अपना 0.1 अब same pattern y2 y2 निकालना हमें ठीक है यह हो जाएगा एक सेट पीशे वाला था y of 0.1 तो एक के चम से यह हो जाएगा y of 0.2 तो इसके लिए पढ़ेगा y2 y2 का formula इससे एक कम f of x1, y1 ठीक है अब y1 की value आई थी पीछे 0.1 h already दिया है 0.1 f of x1, y1 अब देखू लास्ट टाइम x1 क्या था 0.1 यहां पर put करो 0.1 y1 भी कितना आया 0.1 तो 0.1 अपना f of xy के आया है student 1-y so 1-0.1 that is 0.9 ठीक है तो यहां पर आएगा 0.9 तो यहां से अगर आप इसे solve करोगे तो आपका answer आएगा 0.19 अपना y of 0.2 आ गया 0.19 ठीक है next देखो जितने ज्यादा example solve करोगे आपकी concept उतनी clear होगी ठीक है y into y dash is equal to x तो देखो यहां पर सबसे पहले y dash is equal to x upon y यह भून नामत y dash का मतलब होता है function that is x upon y given दिया है यहां पर x naught दिया है 0 y naught दिया है 1.5 है h दिया है हमें 0.1 ठीक है h कितना दिया है 0.1 again there will be two iterations ठीक है so सबसे पहले direct शुरू करते 0 मतलब कैसे आएगा 0 0.1 0.2 देखो यह already अपने पास है तो हमें यह और यह find करना है ठीक है let's start so first y of 0.1 तो यहां पर आएगा y1 यहां पर आएगा y naught h f of x naught, y naught ठीक है अब देखो यहां पर y naught की value क्या दिया है student 1.5 h कितना दिया है 0.1 और f of x naught, y naught x naught कितना है 0 यह है 1.5 अपना function क्या है x upon y 0 upon 1.5 0 upon anything if 0 so इतनी चिंता मत करो so entire 0 हो 1.5 ठीक है next अब बारी है y2 की that is 0.2 यह अब निकालना है so y2 का formula हो जाएगा y1 plus h x1, y1 ठीक है जो यहां पर value है वो यहां पर होगे और यहां पर होगे okay now y1 आया अपना 1.5 h है अल्रेड़ी 0.1 x1 लिया था last time 0.1 और यह था 1.5 ठीक है so यह हो जाएगा 1.5 0.1 function था x upon y है जब आप इसे solve करोगे तो आपका answer आएगा 1.5 067 so y of 0.2 कितना आया 1.5 067 this is final answer okay मतलब देखो simple formula एक formula learn करो उसके अंदर formula मतलब values डालती छोले next dy by dx is equal to negative y y of 0 is 1 h is 0.01 हमें find करना है 0.04 मतलब क्या 0 0.01 0.02 0.03 0.04 मतलब यहाँ पर आएगे 4 iterations okay so now सबसे पहले यहाँ पर function दिया है minus y x not दिया है 0 y not दिया है 1 h दिया है 0.01 तो सबसे अब पहले हम find करेंगे f of 0.01 यह you can say y of 0.01 यह वाली value ठीक है तो y of 0.01 का formula क्या बनेगा student y1 is nothing but y not h f of x not comma y not यहाँ पर values put करो y not कितना है is 1 h कितना है 0.01 x not h 0 0.01 oh I am sorry यहाँ पर आएगा 1 ठीक है गलते से हो गया तो देखो यहाँ पर सीधा value put करो function के अंदर तो आपको यहाँ पर मिलेगा 0.99 तो y1 आ गया 0.99 now you have to find out y of 0.02 that is y2 so y1 प्लस h f x1 comma y1 ठीक है तो y1 की value क्या है y1 अभी आया 0.99 ठीक है प्लस h है 0.01 अपना f है last time 0.01 ली x की value यह x की value होती है x1 मतलब यह गड़बड़ मत कर देना 0.99 जब आप इसको solve करोगे तो आपको again मिलेगा 0.9801 तो y2 कितना आ गया y of 0.02 is nothing but 0.9801 अब हमें find करना है y of 0.03 is nothing but y3 y3 का formula देला हुगा y2 plus h f of x not x2 y2 ठीक है अब देखो y2 कितना आया भी 0.9801 h है 0.01 यह लिया था 0.02 0.9801 जब आप इस solve करोगे तो आपको मिले गहान निगे 0.9703 आप चेक करके देख सकते हूं so y3 आया अपना 0.9703 next one y of 0.04 the ultimate point so y4 is nothing but y3 h f of x3, y3 देखो y3 आया अपना 0.9703 0.01 f of अभी लिया आपने 0.03 y3 आपना 0.9703 जब आप इसी solve करोगे तो आपको ultimately मिलेगा 0.9606 अब देखो the last question of today's session sorry यहाँ पे f of xy दिया है x into y यहाँ पे x not दिया है 0, y not दिया है 1, h दिया है 0.2 क्या बोला है 0.4 so 0, 0.2 के gap से 0.2 then 0.4 मतलब हमें बस दो iterations लेने काम खतम so पहला iteration आएगा f of 0.2 यहाँ पे formula क्या बनेगा y1 is nothing but y not h f of x not, y not ठीक है now y not की value दिया है 1, h है 0.2 फंक्शन है अपना 0,1 ठीक है तो जब आप इसे solve करोगे तो आपको मिलेगा x into y 0 into 1 is 0 so answer is 1 so y1 मिला आपको 1 ठीक है now we will find f of 0.4 देखो इसका मतलब यह नहीं कि आप टाइक y4 लिखो ठीक है आपको क्या लिखना है y2 so y2 is equal to y1 plus h f of x1, y1 तो y1 अभी fresh आया अपना 1 h already 0.2 x1 last time लिया 0.2 और यह 1 यहाँ पे हो जाएगा जब आप इसे solve करोगे so आपको मिलेगा 1.04 ठीक है so आपका ओ यहाँ पे y करना student sorry so y of 0.4 is nothing but 1.04 so यह था oiler modified method sorry simple oiler method ठीक है और यह रहाँ आपका homework आज का so यह आपको solve करना है ठीक है 0.0 नहीं मतला आपको six iteration लेना है okay अगर नहीं आया तो just tell me मैं इसको solve करके दिखा दूँगा okay so thank you so much student have a good day take care